Hi mommies and daddies, welcome back to MomCom India. बच्चों से बॉटल फीड छुड़वाना एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क है, बट पेशेंस के साथ राइट टाइमिंग पे इस चीज़ को इनिशिएट करके और कुछ ट्रिक्स यूज़ करके आप ये डेफिनेटली अचीव कर सकते हो। आज इस वीडियो में मैं आपसे अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूंगी और कुछ ट्रिक्स भी शेयर करूंगी जो आपकी मदद करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन हिट कर दीजिए ताकि जब भी हम एक नया वीडियो पोस्ट करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Now let's get started. As a parent सबसे पहला क्वेश्चन हमारे माइंड में आता है कि हम बच्चों को बॉटल फीड छुड़वाएं कब, कब हम बॉटल से बच्चे को कप पे ले आएं। तो देखिए, टिपिकली आपको इसका आंसर मिलेगा कि जब बच्चा एक साल का हो जाए और एक साल के बाद वो काउ मिल्क पे स्विच कर जाता है, तब आप बच्चों को सिपर्स या कप्स पे ला सकते हैं। बट पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि एक से दो साल का जो पीरियड होता है बच्चे की लाइफ में, उस टाइम पे उसकी लाइफ में बहुत सारे माइलस्टोन्स आ रहे होते हैं। बच्चे चलना शुरू कर रहे होते हैं, काफ़ी सारे दांत उनके निकल रहे होते हैं, कम्युनिकेशन वाइज वो काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोर कर रहे होते हैं, बहुत कुछ हो रहा होता है उनके साथ इस टाइम पे। तो इस टाइम पे उनसे बॉटल छुड़वाना, जो उनके लिए भूख से ज़्यादा एक कंफर्ट है, ये काफ़ी चैलेंजिंग हो सकता है। इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि जो दो से तीन साल का एज ग्रुप होता है वो काफ़ी बेटर और काफ़ी ईजियर होता है बॉटल को छुड़वाने के लिए, because इस टाइम पे बच्चे थोड़ा मैच्योर हो जाते हैं, थोड़ी अंडरस्टैंडिंग शो करते हैं और उनके काफ़ी जो मेजर माइलस्टोन्स होते हैं वो वो अचीव कर चुके होते हैं। अब अपने पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करूँ तो कबीर अपना जो मिल्क था वो बॉटल फीड के थ्रू ही ले रहा था एंड जब वो ढाई साल का था तब हमने ये प्रोसेस इनिशिएट किया था कि हम धीरे धीरे उसकी जो टोटल बॉटल फीड्स हैं उसको कम करें और फिर इवेंचुअली वो बॉटल को गिव अप ही कर दे। सारी फीड्स कम हो गई थी, बट जो उसकी दो फीड थी, स्पेशली जो रात वाली फीड थी, एक मॉर्निंग लेता था एक रात को लेता था, रात वाली फीड छुड़वाना काफ़ी मुश्किल हो रहा था। बट इवेंचुअली जब वो तीन साल तीन महीने का हुआ तब जाके उसने बॉटल फाइनली गिव अप कर दी। ये कैसे हुआ अब मैं आपको आगे बताती हूँ। प्रोसेस की बात करने से पहले बात करते हैं कि इस प्रोसेस में मुझे चैलेंजेस क्या आएंगे, बच्चा किस तरीके के चैलेंजेस मेरे पे थ्रो करेगा। देखिए, सबसे पहला चैलेंज होगा एक्सेप्टेबिलिटी। बच्चे के लिए ये एक्सेप्ट करना कि आपने उसकी बॉटल ले ली जिसके साथ वो सो रहा था, जिससे उसको कंफर्ट मिल रहा था, एक अच्छा बच्चे को आराम मिलता है बॉटल को यूज़ करके, उसको लगता है उसकी कोई चीज़ है, वो बॉटल चली गई है, तो बच्चे को लगता है कि उसकी लाइफ से कुछ बहुत ही मेजर मिसिंग हो गया है। बच्चे काफ़ी क्रैंकी, काफ़ी परेशान, काफ़ी रोना धोना सब कुछ शुरू करते हैं। ये बिहेवियर आपको बच्चों का कुछ दिन देखने को मिलता है और इस टाइम पे साथ में आप दूसरा चैलेंज ये देखते हैं कि बच्चा दूसरे किसी चीज़ में मिल्क नहीं पीना चाहता। तो अगर आपको लग रहा है कि बच्चे की एक्चुअल में वो जो डिमांड है वो दूध की है और बच्चा दूध मिस कर रहा है, तो आप गलत हैं, क्योंकि बच्चा दूध नहीं मिस कर रहा है। आप सिपर में, कप में, किसी भी चीज़ में उस टाइम पे उसको दूध देंगे, उसे पीना ही नहीं है क्योंकि उसे अपनी बॉटल ही चाहिए।
तो ये दो चैलेंजेस आप फेस करेंगे, बट ट्रस्ट मी ये जो चैलेंजेस होते हैं ये सिर्फ टाइम बाउंड चैलेंजेस हैं। जैसे जैसे थोड़ा टाइम निकलता जाएगा और बच्चे को ये समझ आएगा कि बॉटल तो अब नहीं है, जो भी कर लो बॉटल नहीं है, तो इवेंचुअली बच्चा उस चीज़ को अंडरस्टैंड करेगा और फिर बैक ऑन ट्रैक आ जाएगा। इसीलिए मैंने कहा था कि ये प्रोसेस काफ़ी पेशेंस डिमांड करता है और वो पेशेंस ही आपको रखना है। तो अब बात करते हैं कि Bottle Feeding छुड़वाने के लिए मुझे क्या चीज़ें करनी है। तो देखिए, ये ओवरनाइट नहीं होगा, आपको एक प्रोसेस थोड़ा पहले से ही शुरू करना है। एक होता है ना, हम तैयारी करते हैं चीज़ों की और फाइनली वो चीज़ होती है, वही आपको करना है। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ आप ये कीजिए कि आप देखिए कि मेरा बच्चा बॉटल फीड कितनी लेता है दिन में, और उन बॉटल फीड्स को धीरे-धीरे आपको रिड्यूस करना है। देखिए, जो बड़े बच्चे होते हैं, आइडली जो एक दो साल का या तीन साल का बच्चा है, उन्हें पूरे दिन में दो बार मिल्क पीने की ज़रूरत होती है। सुबह शाम ले लेते हैं या सुबह और रात को सोने से पहले बच्चे ले लेते हैं। इसके अलावा आइडली उन्हें दूध पीने की ज़रूरत नहीं होती। तो जैसे हम आफ्टरनून नैप में भी बच्चे को दूध की बॉटल दे देते हैं, उसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और जो बच्चे दिन में काफ़ी ज़्यादा डेयरी प्रोडक्ट्स खाते हैं, जैसे दही खाते हैं, पनीर खाते हैं, उनको आप दो बार भी दूध मत दीजिए, दिन में एक ही बार दूध दे दीजिए, तो आप इतनी बॉटल फीड्स उनकी कम कर सकते हैं। तो ये आपका पहला ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि मुझे फीड्स को कम करना है। उसके लिए आप उनके सॉलिड्स बढ़ाइए, उनके स्नैक्स बढ़ाइए, उनकी जो टोटल बॉटल फीड्स हैं उन्हें कम कीजिए। इस तरीके से आप उनकी वैसे भी फीडिंग की आदत को कम करा देंगे। दूसरा मेरा टिप है कि शुरू से ही जो दूसरे लिक्विड्स होते हैं, जैसे पानी हो गया, जूसेस हो गया, इनको आप बॉटल से अलग रखिए। जब आप सेम बॉटल में दूध देते हो और सेम बॉटल में पानी देते हो तो बच्चे के लिए वो बॉटल छोड़ना और भी मुश्किल होता है, क्योंकि बच्चा डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाता कि जो लिक्विड है वो किसी और चीज़ में भी मुझे मिल सकता है और, और इंटरेस्टिंग चीज़ों से भी मैं लिक्विड चीज़ें पी सकता हूँ। तो इसलिए हमेशा डिफ्रेंशिएट कीजिए, उससे आपका बॉटल छुड़वाना काफ़ी आसान हो जाएगा। तीसरा टिप मेरा ये है कि सीधा ट्रांजिशन कीजिए टू अ कप। आप बीच में बच्चों को, जैसे हम क्या करते हैं कि सिपी कप देने की कोशिश करते हैं या सिपर्स देते हैं दूध पीने के लिए, वो मत दीजिए, because then ये आपके लिए एक और टास्क होगा कि अब सिपी कप को छुड़वाओ और फिर नॉर्मल कप पे लेके आओ। मुझे याद है कबीर के टाइम पे जब हमने बॉटल उससे छुड़वाई थी तो सीधा जिस कप में हम चाय पीते हैं उसी कप में हमने उसको वो दिया था कि आप इसमें दूध पियो। इनिशियली उसने नहीं पिया था, काफ़ी टाइम तक उसका दूध से बिल्कुल इंटरेस्ट चला गया था, बट धीरे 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 काम करके वापस हम लेके आए थे। बट बीच में हमने कोई सिपी कप्स वगैरह ट्राई नहीं किए। आप इंटरेस्टिंग कप्स ट्राई कर सकते हो, बट सिपी कप्स वगैरह को अवॉइड करो, just keep them for water और जूसेस। मेरा अगला टिप है मॉर्निंग और नाइट टाइम फीड के लिए। देखिए, काफ़ी बच्चों को ये आदत होती है कि रात को नींद ही बॉटल के साथ आती है और मॉर्निंग में आँख खुलते ही उन्हें बॉटल चाहिए।
ये क्लियरली एक साइन है कंफर्ट फीडिंग का मोर देन हंगर फीडिंग का। इसको कट करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप डिस्ट्रैक्शंस को बीच में लेके आइए। सबसे पहली चीज़ आप ये कीजिए, जैसे अगर आपको नाइट फीड छुड़वाने में प्रॉब्लम आ रही है तो सबसे पहले जो बच्चा नाइट फीड ले रहा था उसी फीड को आप टाइम थोड़ा आगे कर दो। मान लीजिए बच्चा 10 बजे सोता है और वो उस टाइम पे बॉटल लेता है और बॉटल से ही सोता है, तो अब आप उसको बोलो कि बॉटल आपको 9 बजे मिलेगी और 9 से 10 आप लोग खेलोगे या कोई स्टोरी टाइम करोगे या कोई म्यूजिक सुनोगे, बेसिकली बेड टाइम कुछ मस्ती करोगे। तो धीरे धीरे बच्चे को ऐसे नहीं लगेगा कि आप उसकी बॉटल छुड़वा रहे हो, उसको ऐसे लगेगा कि आपने बॉटल फीड आगे कर दिया और एक रूटीन में चेंज आ रहा है। अब यही चीज़ आप जब आगे उससे ट्रिक्स यूज़ करोगे कि बॉटल अब चली गई है, तो वो वाला जो पीरियड है या तो बच्चा वो फीड ही गिव अप कर देगा या फिर उस टाइम पे दूध जो कप वगैरह में आप दोगे उसमें पिएगा और फिर आगे सेट हो जाएगा, बट उसकी आदत की बॉटल से सोना है वो आप कट कर दोगे। सेम चीज़ आपको मॉर्निंग में करनी है, उठते ही कुछ डिस्ट्रैक्ट करो, कोई म्यूज़िक चला दो या किसी ऐसे फैमिली मेम्बर को इन्वॉल्व करो जिससे देखते ही बच्चा डिस्ट्रैक्ट हो जाए और उसका ध्यान बॉटल से उन पे चला जाए। तो इस तरीके से आप डिस्ट्रैक्शंस को यूज़ कर सकते हो। मेरा अगला टिप है एनकरेजमेंट से रिलेटेड। ये बच्चों पे बहुत काम आता है गाइस। एनकरेजमेंट यूज़ करो, उन्हें बहुत एनकरेज करो कि बॉटल छोड़ना मतलब अब वो एकदम बड़े हो गए हैं, वो ग्रोन अप हो गए हैं। इस तरीके से बच्चों को बहुत मोटिवेशन मिलता है, उन्हें आपके जैसा बनना है और यही आपको टाइम टू टाइम दिखाना है। इस चीज़ के लिए आप फैमिली के बाकी मेंबर्स की हेल्प ले सकते हो। आप उन्हें बोलो कि वो उसके सामने दूध पिएं या चाय पिएं और बोलें कि अच्छा जब आप भी ऐसे पियोगे तो आप भी हमारे जैसे ग्रोन अप हो जाओगे, बड़े हो जाओगे। तो बच्चे को काफ़ी मोटिवेशन और इंटरेस्ट मिलता है। आप सिबलिंग या फ्रेंड की हेल्प भी ले सकते हो। घर में अगर कोई बड़ा सिबलिंग है तो बड़ा सिबलिंग जब छोटे को मोटिवेट करता है तो उससे उसको बहुत फ़र्क पड़ता है। कोई फ्रेंड जिसके साथ प्ले डेट हो रहा है, वहाँ पे वो फ्रेंड अगर उस तरीके से दूध पी रहा है या किसी और चीज़ में पी रहा है तो उससे भी बच्चे को बहुत मोटिवेशन मिलती है कि मुझे भी ऐसे ही करना है। आप इसी के साथ स्टोरीज सुना सकते हो, स्पेशली कैविटीज़ से रिलेटेड आप बोल सकते हो कि डेंटिस्ट के पास जाने में कितना प्रॉब्लम होता है और कैसे कैविटीज़ से आपको कितना प्रॉब्लम होगा, बॉटल लेने से ऐसा हो जाता है। तो बच्चे काफ़ी डर जाते हैं, उन्हें डेंटिस्ट का नाम सुनते ही लगता है कि नहीं हमें नहीं करना है, फटाफट ब्रश भी कर लेते हैं। तो ऐसे ही वो बॉटल भी गिव अप कर लेंगे। मैं जब अपनी रिसर्च करी थी तो मैंने देखा काफ़ी मॉम्स ने बड़े यूनिक हैक्स भी ट्राई किए हुए थे, जैसे कि बॉटल लिया और बॉटल के ऊपर पेन से कलर लगा दिया, स्केच पेन से कलर लगा दिया और मॉर्निंग में बच्चा उठा और उसे दिखाया कि देखो आपकी बॉटल को क्या हो गया, आपकी बॉटल ख़राब हो गई है, इस पर कुछ लग गया है, रात को मम्मा ने इसमें देखा था कि माउस आ गया था या कॉकरोच आ गया था और उसने ये कर दिया है। तो बच्चे को लगेगा ये तो बिल्कुल बेकार है, इसको छोड़ दो। इसी तरीके से मैंने एक बड़ा इंटरेस्टिंग हैक देखा था कि एक मदर ने क्या किया, उन्होंने एक पिक्चर को एडिट किया, एक बॉटल की पिक्चर ली अपने बच्चे की और एक कॉकरोच की पिक्चर लेके उसको बॉटल के ऊपर लगा दिया, जैसे जो एडिटिंग टूल्स होते हैं उसके थ्रू लगा दिया। और मॉर्निंग में बच्चे को दिखाया कि देखो मम्मा ने क्या पिक्चर क्लिक करी, रात को कॉकरोच आ गया था आपकी बॉटल पे, छी कितना गंदा, ये तो बॉटल ही ख़राब हो गई, अब फेंकनी पड़ेगी।
तो आप इस तरीके के ट्रिक्स यूज़ कर सकते हो। नहीं तो आप सिंपल भी बोल सकते हो कि बॉटल आप कहीं भूल गए हो, तो इस तरीके के ट्रिप्स आप यूज़ कर सकते हो। बॉटल का जो निप्पल है उसको आपने कट कर दिया सिजर से और बोला देखो माउस आके आपका निप्पल कट कर दिया, छी अब तो ये गंदा हो गया। तो इस तरीके से आप ओनरशिप जो है वो किसी और चीज़ पे डाल के ये दिखा सकते हो कि बॉटल अब ख़राब हो गई। अगर आप अपने ऊपर ओनरशिप रखोगे कि मम्मा से बॉटल कहीं घूम गई है या मम्मा से बॉटल गिर गई है, तो हो सकता है बच्चा आपसे अपसेट हो जाए। तो इसीलिए आप थोड़ा ट्रिक वे में इसे यूज़ कर सकते हो। अपार्ट फ्रॉम दैट आप बच्चे को मोटिवेट कर सकते हो कोई स्पेशल ओकेजन्स के टाइम पे। जैसे हमारे साथ हुआ था, सौरभ का बर्थडे था और कबीर ने सौरभ से पूछा कि आपको क्या चाहिए मेरे से गिफ्ट, और सौरभ ने बोला मुझे एक ही गिफ्ट चाहिए कि आप अपनी बॉटल छोड़ दो। तो कबीर ने उस दिन, मतलब मैंने उसे काफ़ी मोटिवेट किया कि डैडा को यही चाहिए, इससे आप ग्रोन अप हो जाओगे, डैडा इतने हैप्पी हो जाएंगे। तो एक्चुअल में हमारे पास वो वीडियो क्लिप है, आप सौरभ के व्लॉग में जाके देख सकते हो, वो वाला बर्थडे व्लॉग लास्ट ईयर का। उसमें उसने रैप करके जब सौरभ ने केक काटा तो अपनी बॉटल दे दी कि अब से मैंने बॉटल छोड़ दी। तो इस तरीके से मोमेंट्स होते हैं जब बच्चे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट हो जाते हैं एंड गिव अप कर देते हैं। बस इसके अलावा आपको ध्यान ये रखना है कि जब आपने ऐसा स्टेप ले लिया है तो फिर वो बॉटल आउट ऑफ साइट हो जानी चाहिए। घर में कोई भी ऐसा मेंबर नहीं होना चाहिए जो फिर बच्चे के रोने में आके या बच्चे के ऊपर तरस खा के वो बॉटल दे दे, क्योंकि फिर बच्चे को आपकी ट्रिक समझ आ जाएगी और वो बॉटल आप नहीं छुड़वा पाओगे फॉर अ लॉन्ग टाइम। और जैसे जैसे बच्चे ज़्यादा बड़े हो जाते हैं फिर उन्हें सारी टेक्निक समझ आती है। लास्ट में बस पेशेंट रहिए, बच्चे रोएंगे, दूध नहीं पिएंगे, बट इट्स ओके. पाँच दिन, छः दिन, एक हफ्ता दूध नहीं पीने से कोई फ़र्क आपके बच्चे की हेल्थ में नहीं पड़ जाएगा। तो गाइज I hope इन टिप्स ने और ट्रिक्स ने आपकी मदद करी करी है तो लाइक बटन हिट कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम इंस्टाग्राम पे भी काफ़ी एक्टिव हैं, आप हमें वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, ये हमारा आईडी है। और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि हम कबीर के लिए क्या प्रोडक्ट्स यूज़ करते आए हैं, right from bottles to toys to books, तो ये सारी चीज़ momcom india के स्टोर फ्रंट पे अवेलेबल है ऑन अमेजॉन। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहाँ जाके आप हमारे स्टोर फ्रंट को चेक कर सकते हैं। Thank you, bye bye.